किसी ने मुझसे कहा कि KP Astrology सिर्फ नंबर्स पर होती है, क्योंकि बहुत सारे जो विद्वान लोग हैं वो लगे रहते हैं, लेकिन हम जैसे मूर्ख जो हैं वो कभी भी एक चीज को स्थायी नहीं मानते। हमें ये लगता है कि भाई नहीं, कुछ तो है, कुछ तो है हिडन, कुछ तो और किया जा सकता है। और ये सब सोचने के बाद मेरे को एक चीज लगती है, आप सब लोगों के लिए हिंट है, जो लोग इस पर काम करना चाहते हैं, जो लोग आगे मेरे साथ काम करेंगे वो तो करेंगे ही, लेकिन जो नहीं भी करेंगे मैं उनको भी एक हिंट दूंगा। वो क्या? कि आप बिना नंबर्स के भी पूरा KP Astrology कर सकते हैं, बिना नंबर्स के पूरी KP Astrology कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं उसका एक छोटा सा उदाहरण देता हूं। कितने लोगों ने जॉब की है, कितने लोगों ने यहां पे जॉब की है या कर रहे हैं, मेरे को ये बताइए। ठीक है, अरे काफी निकल कर आ गए। मैं तो सोच रहा था आज सब लोग फॉर्ब्स की लिस्ट में आएंगे। ठीक है, अभी अब जॉब पे जॉब पे आ गए, ठीक है, कोई बात नहीं। अब जॉब में हम क्या करेंगे अब वो भी देख लीजिए और थोड़ा समझने का प्रयास कीजिएगा। आप जितने भी लोगों ने जॉब की है, आप सब लोगों ने किसी ना किसी प्रोफाइल से जुड़कर जॉब की है। समझिएगा बात, किसी ना किसी प्रोफाइल से जुड़कर जॉब की है। कुछ लोगों ने एडमिनिस्ट्रेशन संभाला होगा, जाहिर सी बात है, बहुत सारे लोग हैं, एडमिनिस्ट्रेशन संभाला होगा। कुछ लोगों ने लाइजनिंग संभाला होगा, यानी कि डॉक्यूमेंटेशन संभाली होगी। कुछ लोग ऐसे होंगे जिन्होंने ट्रेनिंग दी होगी अपने जॉब में रहते हुए, और कुछ लोगों ने टेक्निकल पार्ट संभाला होगा जॉब का, वो टेक्निकल पार्ट में होंगे। और कुछ लोग जो हैं वो अकाउंट्स और फिनांस देखे होंगे। तो जितने भी लोग जॉब किए हैं यहां पर वो समझ गए होंगे, यही कुछ डिपार्टमेंट्स होते हैं ना, यही चार पांच डिपार्टमेंट्स होते हैं, इससे ज्यादा क्या होता है। अब आपके नंबर्स जो कहते हैं सो कहते हैं, उनको कहने दीजिए, लेकिन आपका जो जॉब प्रोफाइल है वो आपकी कुंडली से आपको कहां से पता चलेगा, मैं उसका इंडिकेशन आपको दे रहा हूं। आप अपने छठे कस्प की लाइन को चेक कीजिए। किसको बोल रहा हूं? छठे कस्प की लाइन को, यानी कि आपके सिक्स्थ हाउस का साइन लॉर्ड कौन है, उसका नक्षत्र लॉर्ड कौन है और उसका सब लॉर्ड कौन है। अपने जॉब की सारी इंफॉर्मेशन आपको उस लाइन में मिल जाएगी। आपको कोई जरूरत नहीं है ये देखने की कि वो नंबर्स क्या दे रहे हैं, बिना नंबर्स के आपको पता चल जाएगा, हाँ मेरा प्रोफाइल यहां मैच कर रहा है भाई, बिल्कुल एग्जैक्टली पता चल रहा है मेरे को ये हुआ है, मेरी जॉब के अंदर ऐसा हुआ है।
ये है फंडामेंटल्स की ताकत, ये है फंडामेंटल्स। इसलिए जो लोग एडमिनिस्ट्रेशन की बात करते हैं या गवर्नमेंट जॉब में जाने की बात करते हैं, उनके नंबर्स नहीं देखे जाते। आप में से बहुत से लोग जो हैं वो गवर्नमेंट में जॉब में जाने के लिए ना नंबर्स के पीछे चलने लगते हैं। अरे यार सिक्स कस्पल सब लॉर्ड टेंथ हाउस दिखाए तो गवर्नमेंट जॉब लग जाएगी। क्यों लग जाएगी? क्योंकि भाई टेंथ हाउस जो है वो गवर्नमेंट का है। हम एक बात बोलते हैं कि जिसके गवर्नमेंट जॉब है, जिसके पास गवर्नमेंट जॉब है, उसकी कुंडली के सिक्स्थ कस्प की लाइन में सूर्य या केतु का संबंध आपको मिल जाएगा। क्यों? क्योंकि सन क्या है? गवर्नमेंट है, और केतु क्या है? ध्वजा है, झंडा है। किसके पास होता है? गवर्नमेंट के पास होता है। अब आप लोग बोलेंगे कि क्या फंडामेंटल्स यही सब करेंगे? मैं कहूंगा नहीं, फंडामेंटल्स तो इसके आगे की भी बात करते हैं, इसके आगे जाकर बात करते हैं। क्यों बात करते हैं फंडामेंटल्स इसके आगे जाकर? क्योंकि जब हम इंटरलिंकिंग डेस्टिनी की बात करते हैं, इंटरलिंकिंग डेस्टिनी, इंटरलिंकिंग डेस्टिनी का मतलब क्या है कि मेरी डेस्टिनी जो है वो सिर्फ मेरी नहीं है, मेरी डेस्टिनी से बहुत और डेस्टिनीज भी लिंक्ड है। फादर की डेस्टिनी लिंक्ड है, मदर की डेस्टिनी लिंक्ड है, भाई की डेस्टिनी लिंक्ड है। तो किसी की नाइन्थ, किसी के नाइन्थ कस्प की लाइन में, किसी की नाइन्थ कस्प की लाइन में आपने सन और केतु को देख लिया। किसकी लाइन में? नाइन्थ कस्प की लाइन में। अब जरा चेक कीजिए कि नाइन्थ हाउस फोर्थ हाउस से कौन सा है, काउंट कीजिए। सब लग गए अपना अपना मोबाइल लेकर। नाइन्थ कस्प जो है वो फोर्थ से कौन सा है? सिक्स्थ है। चेक कीजिए कि अगर मदर ने जॉब की होगी तो एडमिनिस्ट्रेशन में जॉब किया होगा या गवर्नमेंट जॉब की। ये KP Astrology के बेसिक फंडामेंटल्स, ये है बेसिक। और यही चीज यदि सेकंड हाउस में दिख गई, यानी कि आपके सेकंड हाउस में सन का रोल है या सेकंड कस्प की लाइन में केतु का रोल है, तो गवर्नमेंट जॉब आपने ना की हो, चाहे मदर ने ना की हो, लेकिन फादर ने जरूर अपनी जॉब में एडमिनिस्ट्रेशन या फिर गवर्नमेंट जॉब या गवर्नमेंट से लिंक्ड होकर काम किया। क्यों? क्योंकि सेकंड हाउस क्या है? वो नाइन्थ हाउस से छठा भाव है। ये कर सकते हैं आप फंडामेंटल्स।
तो आप लोग पूछ रहे थे, बहुत से लोग पूछ रहे थे कि जी बेसिक्स में अलग क्या है। बेसिक्स में ऐसे 144 पॉइंट्स है मेरे पास, 144, ये एक पॉइंट था। तो बेसिक जो है वो निचोड़ है किसी भी चीज का। हम जब भी एडवांस शब्द को सुनते हैं तो हमारे दिमाग में ये आता है कि कोई और चीज हाथ लग जाएगी, कुछ अलग पता चल जाएगा। लेकिन सच पूछिए कि अगर बेसिक हाथ में है ना तो एडवांस चीज अपने आप जो है वो आर्टिकुलेट कर लेंगे आप लोग, तो बहुत ज्यादा तकलीफ आपको नहीं होगी। तो एक बात तो बड़ी सरल है कि आज के बाद जब भी KP Astrology करें तो तीन चीजों का आवश्यक रूप से ध्यान रखिएगा। पहली चीज क्या कि राशियों को नहीं भूलना है। क्यों? क्योंकि वो स्वरूप को बदल रही है। सेकंड चीज, कारक तत्वों को नहीं भूलना है, सिग्निफिकेशंस को नहीं भूलना है। क्यों? क्योंकि वो रिजल्ट के अंदर अपनी क्वालिटी को ऐड कर रहे हैं, वो रिजल्ट के रूप में अपनी क्वालिटी को ऐड कर रहे हैं। कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो बताई नहीं जाती। क्यों? क्योंकि अगर बता दिया तो वो भय और डर पैदा करती, वो भय और डर पैदा करती हैं। क्यों? क्योंकि अगर आपने उनको सिर्फ डॉगमेटिकली ले लिया कि अरे बस सर ने तो ऐसा बोला है, हमने मैच भी कर लिया, दस कुंडलियों पे मैच हो गया, ये तो ग्यारहवीं कुंडली मेरी है तो अब तो गए। लेकिन समझ के देखिएगा यहां पर आपने किस माइंडसेट से काम करना है। आप में से बहुत से लोग आपसे ये पूछते हैं मृत्यु कैसे होगी, पूछते हैं, या कई लोगों ने पूछा होगा, मेरे पास तो हर तरीके के आते हैं, मेरे पास तो ये भी पूछ लेते हैं कि मृत्यु होने के बाद जाएंगे कहाँ। जैसे मैंने बहुत बार चक्कर लगाकर मैं आया हूं कि भाई कहाँ जाना है कहाँ नहीं, समझ रहे हैं? होते हैं, क्या करें, जनता भी कम नहीं है ना, तो तरह तरह के सवाल भी आते हैं, समझ रहे हैं। तो अष्टम भाव जो है वो मृत्यु नहीं है, याद रखिएगा, वो मृत्यु नहीं है। मृत्यु किस द्वारा होगी, किस तरीके से होगी, वो बता रहा है। अष्टम भाव मृत्यु नहीं है। अब आपके नंबर्स भले कुछ भी हों, क्योंकि मान लो नंबर अगर तीसरा हो गया तो ठीक है भाई, कहीं चलते चलते रास्ते में पता चला भाई जा रहे थे, रास्ते में अटैक वगैरह आया, चलो चले गए, ठीक है। अगर चौथा घर बहुत मजबूती से आ गया तो भाई घर पर थे, घर पर ही हो गया। अगर बारहवां घर आ गया तो विदेश गए हुए थे या विदेश गमन था, वहां पर हो गए। लेकिन ये तो नंबर्स की बात हो गई, जो हम नंबर्स के रूप में बताते हैं कि मृत्यु कहां कैसे होगी। लेकिन यहां सिग्निफिकेशंस क्या करेंगे, ये मैं आपको सोचने का एक नजरिया दे रहा हूं। आपको प्रिडिक्शन जो है वो इस प्रकार बनानी है और बना लेंगे। कैसे? आपके पास दो कुंडलियां आई, एक कुंडली में आपने देखा कुंडली ए, ए कुंडली है आत्मा राम की और बी कुंडली है भला राम की या भले राम की, कुछ भी बोल दीजिए। तो आत्मा राम की कुंडली में जो एट्थ हाउस है वहां पर साइन लॉर्ड जुपिटर है, एट्थ हाउस का नक्षत्र लॉर्ड मून है और एट्थ हाउस का सब लॉर्ड वीनस है। और जो बी है उसकी कुंडली में एट्थ लॉर्ड जो है वो सैटर्न है, नक्षत्र लॉर्ड राहु है और सब लॉर्ड मार्स है। कौन लहराते हुए जाएगा और कौन पीड़ा में जाएगा सोच सकते हैं। बुरा या भला मानने वाली बात नहीं, ना आप बच सकते हो ना मैं बच सकता हूं, समझ रहे हैं ना। लेकिन क्या यहां भी अलाइनमेंट की जा सकती है? क्या मरते मरते भी कुछ मान वाली हो सकती है, कुछ बातचीत हो सकती है? अरे भाई देख लो यार, कुछ ठीक ठीक लगा लो इसको, मार्स की जगह जुपिटर कर दो या जुपिटर की जगह मून कर दो, कुछ हो सकता है क्या इधर उधर मामला? सोच के देखिएगा। अगर मैं बोलता हूं तो उसके पीछे कोई रहस्य होता है, बिना बात की नहीं होता, डॉक्यूमेंटेड होता है और किसी तर्क के आधार पर होता है। क्योंकि ये बोलने वाले बहुत मिलते हैं, उस बुक में ये लिखा है, इस बुक में ये लिखा है। मैं कहता हूं कहीं भी कुछ भी लिखा हो, जो नहीं बदलना वो नहीं बदलना, उसको मैं नहीं बदल सकता, मेरे फरिश्ते नहीं बदल सकते। लेकिन ये इंडिकेशंस यदि मुझे आए हैं तो ये इंडिकेशंस कुछ तो मुझे कह रहे हैं, कोई तो लैंग्वेज है इनकी। ईश्वर सिर्फ ये बताने के लिए आपको ज्योतिष नहीं देगा कि आपकी मृत्यु कष्टदायक होगी। क्यों भाई? आपसे कोई विशेष प्रेम या विशेष जो है वो दुश्मनी, ऐसा तो कुछ नहीं है ना। ये जितने भी प्लैनेट्स मैंने बोले, यदि सेवंथ कस्पल सबलॉर्ड राहु में अनऑर्थोडॉक्सी मैरिज को बचा सकती है, यदि सेवंथ कस्पल सबलॉर्ड केतु के रूप में स्पिरिचुअलिटी मैरिज को बचा सकती है, तो हर जगह अलाइनमेंट की जा सकती है। कैसे की जा सकती है ये मैं आप पे छोड़ता हूं, कीजिए। तो आज के लिए इतना ही था, फिर मिलेंगे किसी और सेशन के साथ। तब तक के लिए शुभ रात्रि, जय श्री राम।